माशाल्लाह से जी हमारी instant kheer जो हमने सिर्फ़ पंद्रह से बीस मिनट में बनाई है, रेडी हो गई है। पर यह जायके में किसी से कम नहीं है तो आपने वीडियो पूरी देखनी है और चैनल पर नए हैं तो जी सब्सक्राइब लाजमी करना है। तो आइए जी वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम Abeera Ahmed food secret में आप सबका welcome है। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी आज मैं आपके लिए फिरनी कहलाई या चावलों की खीर जो हम बनाते हैं उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। तो उसके लिए जो सबसे पहले एक किलो के हमने करीब दूध लिया था, उसको हमने अपनी कढ़ाई में डाल के दो इलायची हमने पकने के लिए रख दिया। जब उसमें अच्छा सा बॉयल आ जाएगा तो हमने उसकी आंच को बिल्कुल हल्का कर देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ऊपर खूब अच्छी सी बलाई आ जाए, क्योंकि हमने इसको इंस्टेंट बनाना है फ़ौरन ही। तो दूध को तो हमने ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस हमने हल्का सा कुक करना है और कलर इसमें माशाल्लाह से बहुत अच्छा आएगा, वो हम एक ट्रिक करेंगे इस्तेमाल। तो वीडियो पूरी देखनी है। तो ये दूध को हमने ऐसी हल्की आंच पे पकने के लिए छोड़ दिया था दस से पंद्रह मिनट के लिए, जो देख सकते हैं आप। तो बहुत अच्छी सी बलाई जो है वो ऊपर आती जाएगी तो आपने वो दूध में मिक्स करते जाना है। इससे जो हमारी खीर हम बनाएंगे वो उसका टेक्सचर इतना क्रीमी होगा माशाल्लाह से। तो अब हमने जी इसको कलर देने के लिए अपने चीनी जो है वो कैरमलाइज़ करके डालनी है। तो एक कप के करीब हमने चीनी ले ली थी और उसको अब हमने हल्की आंच बिल्कुल कैरमलाइज़ कर लेना है। अगर आपको लगे कि चीनी नहीं हमारी कैरमलाइज़ अच्छी हो रही तो आप उसमें एक टेबल स्पून के करीब घी भी ऐड कर सकते हैं। तो दूसरी साइड पे हमने जी अपने चावल जो हैं वो टोटा जो चावल होते हैं वो हमने भिगो के रख दिए थे, आधा कप था और आधा घंटा हमने इसको भिगो के रख दिया है। तो भिगोने के बाद जो पानी है वो हमने अच्छे से स्टेन कर लेना है और फिर जो सिंपल जो अपना ब्लेंडर जग है उसमें हमने ऐड कर लिए है अपने चावल और एक कप के करीब अब हमने दूध ऐड करना है और इसका बिल्कुल हमने फ़ाइन जैसे पेस्ट शेक बनाते हैं वैसे हमने बना लेना है। तो इसको भी हमने अब रेडी कर लिया है और हमने अपनी जो चीनी कैरमलाइज़ की है वो भी रेडी हो गई है। तो आए जी अब जल्दी से अपनी खीर जो है वो उसको फाइनलाइज़ कर लेते हैं। तो दूध हमारा माशाल्लाह से बहुत अच्छा सा पकने स्टार्ट हो गया है, ये देख सकते हैं आप पक पक के कितना अच्छा हो गया है। तो अब हमने जो अपनी चीनी कैरमलाइज़ की है वो इसमें ऐड कर देनी है दूध में और दूध में ऐड करने के बाद इसको अब हमने मिक्स कर लेना है। तो आपने टेंशन नहीं लेनी कि ये ये क्या हो गया है, ये चीनी जो है वो माशाल्लाह से एक से दो मिनट में बिल्कुल अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी। तो ये चीनी कैरमलाइज़ करने के डालने के दो फ़ायदे हैं। एक तो ये कि हमें दूध को ज़्यादा कुक नहीं करना पड़ेगा और कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाएगा और दूसरा इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो आपने ये ट्रिक लाजमी अप्लाई करनी है, इंशाल्लाह आपकी भी खीर जो है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो अब चीनी हमारी जो है वो इसमें अच्छे से हो गई है जी मिक्स। तो हमने जो अपने चावल का पेस्ट बना के रखा था वो भी ऐड कर दिया है और अब हमने चम्मच इस पॉइंट पे मुसलसल हिलाते जाना है। तो आप देखेंगे चम्मच हिलाते हिलाते हमें पाँच से छः मिनट में हमारी जो है फिरनी रेडी हो जाएगी। तो दो मिनट के बाद ये देख सकते हैं आप गाढ़ा होना हमारा मिक्सचर जो हमने डाला था दूध स्टार्ट हो गया है। तो हमने चम्मच हिलाते जाना है और इसको कुक करते जाना है।
और माशाल्लाह से ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी सी हमारी फिरनी जो है वो रेडी हो गई है। फिरनी जो है वो थोड़ी सी पतली होती है, ये देख सकते हैं आप। अगर आपने इसी पॉइंट पे इसको उतार लेना है तो जी आप पे डिपेंड करता है, वरना मैंने इसको थोड़ा सा और कुक करूँगी, थोड़ा सा इसको हमें थिक कर लेना है। तो माशाल्लाह से जी हमारी फिरनी या खीर इंस्टेंट रेडी हो गई है। तो आप उसको अब हमने जल्दी जल्दी क्या करना है कि अपने मिट्टी के ये प्याले मिल जाते हैं आराम से, उसमें मैंने निकाल लेना है इसको। अगर आपके पास नहीं हो तो आप सिंपल जी किसी भी बर्तन में निकाल लें और ऊपर से बादाम हमने ऐड कर दिए हैं और फ्रिज में रख के आप इसको ठंडा करके खाएं या गर्म ही खाएं, बहुत बहुत ही अच्छे लगते हैं दोनों तरीक़ों से। तो माशाल्लाह से जी ये ठंडी हो गई थी, तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा अच्छा है। तो उम्मीद है जी आपको मेरी ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह जी आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक आपने अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और चैनल पर नए हैं तो जी सब्सक्राइब लाजमी करते जाना है। आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।